आज खुश तो बहुत होगे तुम।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आज देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपनी ज़िंदगी में पहली बार कोई अपनी गलती मानी है।
मेरे प्यारे देशवासियों, आमतौर पर मन की बात उसमें मैं कई विषयों को लेकर के आता हूं, लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है, कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भयंकर संकट। ऐसे में मैं और कुछ बातें करूं वो उचित नहीं होगा, लेकिन सबसे पहले मैं सभी देशवासियों से क्षमा मांगता हूं और मेरी आत्मा कहती है कि आप मुझे जरूर क्षमा करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे निर्णय लेने पड़े हैं जिसकी वजह से आपको कई तरह की कठिनाइयां उठानी पड़ रही हैं। खास करके मेरे गरीब भाई-बहनों को देखता हूं तो जरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधानमंत्री है।
उन्होंने माना कि लॉकडाउन के निर्णय में उन्होंने जल्दबाजी की। शहरों के अंदर जो गरीब दिहाड़ी मजदूर रहते हैं उनके बारे में कोई योजना नहीं बनाई, जिसके कारण उन्हें परेशानी हुई। इसके लिए उन्होंने कहा कि मैं उनसे क्षमा मैं उनसे क्षमा मांगता हूँ। चलो अच्छी बात है, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने पहली बार अपनी गलती स्वीकार की। उनके भाषण को सुनकर दीवार पिक्चर का अमिताभ बच्चन का एक डायलॉग अपने आप याद आ गया और डायलॉग याद आना भी चाहिए था, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने कभी अपनी गलती स्वीकार नहीं की। जब सबसे पहले उन्होंने अपनी घरवाली को और घर बार को छोड़ा था, लोगों ने उन्हें गलती का एहसास कराया होगा, पर उन्होंने इसे आज तक स्वीकार नहीं किया। इसके बाद गुजरात के मुख्यमंत्री काल के दौरान उन पर गुजरात में दंगे करने का आरोप लगा, लेकिन उन्होंने तब भी अपनी गलती को नहीं माना। उसके बाद उन पर छोटे-मोटे गलती करने के आरोप लगते रहे, लेकिन यहाँ उनका जिक्र करना इतना ज़रूरी नहीं है। देश के प्रधानमंत्री बनने के बाद उन्होंने 8 बजे नोटबंदी की घोषणा की, जिसमें पूरे देश को उन्होंने बैंक की लाइन में लगा दिया, लेकिन आज तक उन्होंने अपने इस कार्य पर गलती नहीं मानी। हाँ, बल्कि लोगों को आश्वासन देते रहे कि आप मुझे 50 दिन का समय दीजिए, मैं बिल्कुल सब कुछ ठीक कर दूंगा। लेकिन जो हुआ वो देश की जनता भली-भांति जानती है। इसके बाद उन्होंने जीएसटी के मामले में भी व्यापारियों से माफ़ी नहीं मांगी। इसके बाद एनआरसी और सीएए के मुद्दे को लेकर सारे विपक्षी दलों के साथ-साथ पूरे देश की जनता ने उनके खिलाफ एक आंदोलन चलाया, लेकिन कमाल है मोदी जी, आपने अभी तक भी इसके बारे में अपनी कोई गलती नहीं मानी और पूरे देश को सांप्रदायिकता की आग में ढकेल दिया।
जिसके कारण दिल्ली में इतने बड़े स्तर पर दंगे हुए, जो कि आज तक इतिहास में कभी नहीं हुए। उस पर भी आपने कोई पछतावा नहीं दिखाया और आप धर्म की राजनीति करते रहते हैं। उसके तुरंत बाद जब सारी दुनिया के देश कोरोना वायरस को लेकर उसकी रोकथाम के लिए योजना बना रहे थे, तो आप अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की चमचागिरी में लगे हुए थे और उस समय दिल्ली सांप्रदायिकता की आग में जल रही थी, लेकिन आपने आज तक उसके बारे में दो शब्द भी नहीं कहे। फिर अचानक जिस चीज़ का डर था वही हुआ और इस खतरनाक बीमारी कोरोना वायरस ने भारत में भी दस्तक दे दी। लेकिन इसमें एक अच्छी बात ये रही कि आपने ठीक आठ बजे पूरे देश को लॉकडाउन करने की घोषणा कर दी। पता नहीं आठ बजे ही आप ऐसी सारी घोषणाएं क्यों करते हैं। क्या किसी ज्योतिषी ने आपको बता रखा है कि आठ बजे का समय आपके लिए शुभ है? लेकिन मोदी जी, आपके लिए शुभ हो सकता है, देश के लिए शुभ नहीं है। नरेंद्र मोदी जी, इस घोषणा में आपने देश के अंदर रहने वाले गरीब दिहाड़ी मजदूरों के बारे में नहीं सोचा कि वो इस लॉकडाउन में कैसे रहेंगे। सिर्फ आपने तीन घंटे का समय दिया। तीन घंटे में कोई गरीब आदमी कैसे मैनेज कर सकता है? तीन घंटे में कोई पैसे वाला भी मैनेज नहीं कर सकता। लेकिन क्या करें, ये लॉकडाउन कम और शॉपडाउन ज़्यादा लोगों को। शुक्र है मोदी जी, आपको अपनी गलती का एहसास हो गया और आपने जनता से क्षमा मांगी। और अमिताभ बच्चन का वो डायलॉग याद आ गया कि आज खुश तो बहुत होगे तुम।
बहुत खुश हो गए तुम, बहुत खुश हो गए कि आज मैं हार गया। लेकिन तुम जानते हो कि जिस वक्त मैं यहाँ खड़ा हूँ, आज जिंदगी और मौत की सरहद पर खड़ी है।
मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी से कोई गलती नहीं मानी, आज मैं पहली बार जनता से कोई गलती मान रहा हूँ। हाँ, मोदी जी, देश की जनता पता नहीं खुश होगी या नहीं, लेकिन ये है कि आपको आपके किए पर पछतावा है। भगवान ज़रूर आपसे खुश होंगे। गलती मानने से कुछ नहीं होगा मोदी जी। आप इन गरीब दिहाड़ी मजदूरों के लिए कोई योजना बनाइए। मोदी जी, जब आपकी रैली होती है तो लाखों आदमी उसमें आते हैं। आपके कार्यकर्ता, आपकी पार्टी के लोग उनको लाने ले जाने के लिए बसों का प्रबंध करते हैं। तो क्या इन लोगों के लिए सुविधाएं आप नहीं दे सकते? समझ लो ये लोग आपकी रैली में ही आए हैं। और दूसरी बात, ज़्यादातर लोग बिहार, उत्तर प्रदेश और राजस्थान से हैं। क्या इन राज्यों की सरकार की जिम्मेदारी नहीं बनती अपने नागरिकों का ध्यान रखा जाए? उन्होंने सिर्फ एक दूसरे से बातों बातों में और मीडिया को खुश करने के लिए बयानबाजी करते रहे, लेकिन कोई ठोस योजना नहीं बनाई। और बिहार में तो अब इलेक्शन होने वाले हैं, तो नीतीश कुमार जी को तो ज़रूर कुछ ना कुछ करना चाहिए।
और इनके बारे में सोचना चाहिए, लेकिन क्या ज़रूरत है। नाजरीन, हम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहते हैं, आपने उन लोगों से माफ़ी मांगी, ठीक है, लेकिन बातों से कुछ नहीं होगा। आपको इनके लिए कोई ठोस योजना बनानी पड़ेगी ताकि ये लोग अपने परिवार के साथ रह सके और बिना किसी परेशानी के अपने घर जा सके। तब ये लोग खुश होंगे और देश के प्रधानमंत्री होने के नाते आपका ये फ़र्ज़ है। नाजरीन, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने जानने मिलने वालों और दोस्तों के साथ हमारे इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल NOORANI KHABAREN पर नए हैं तो हमारे चैनल NOORANI KHABAREN को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।